स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे जिसका नाम है I am poornima। कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आज भी मैं पाँच बजे उठ गई थी। रात में हालांकि है ना, कल मुझे काफ़ी देर हो गई थी, घर में गेस्ट भी थे और हो ही जाता है कोई आए जाए तो। और फिर इस वीडियो की लास्ट जो वीडियो डाली है उसके एडिट में भी मेरे को काफ़ी टाइम लग गया था, तो ऐसा थोड़ा सा लग रहा था कि उठूंगी कि नहीं, लेकिन बस यही है कि मन में थोड़ा दृढ़ निश्चय करके सो ना तो उठ ही जाते हो। वैसे पाँच बजे, पाँच बजने के आसपास ही मतलब नींद अपने आप से ही खुलने लगती है। अलार्म बजते ही फिर तो मैं खैर उठ गई और अपना वही आज भी मेडिटेशन किया मैंने। और आज मैं फिर वॉक पे नहीं गई, मैंने सोचा थोड़ा आज है ना ऊपर बैठ के काफ़ी अच्छा लग रहा था कि मैंने ये कुछ योगा या एक्सरसाइज ऊपर बैठ के भी कर सकते हैं, तो फिर मैंने ऊपर फिर कुछ प्राणायाम करे जो कि मैं अभी आपको यहाँ दिखाऊंगी। और रात में मेडिटेशन करके मैं खैर नहीं सो पाई थी, काफ़ी लेट हो गया था और ऐसा लगा कि जल्दी से फिर सो जाओ, नहीं तो नींद पूरी नहीं होगी तो सुबह उठने में दिक्कत होगी। इसलिए मेडिटेशन तो मेरा सिर्फ एक ही बार हुआ। अगर मॉर्निंग में भी हो जाए तो देखो कोई बुराई नहीं है, अच्छा ही लग रहा है। तो अब है ये दोपहर का टाइम, तो मेरा लंच वगैरह सब हो चुका है। वही मैंने बारह बजे तक इंटरमिटेंट अपनी फास्टिंग करी थी, उसके बाद वो तो मैं अभी आपको खैर दिखा दूंगी उसके बाद मैंने क्या लिया फिर क्या लिया। तो अब इस समय मेरा लंच हो चुका है, तो लंच करके फिर मैंने थोड़ी देर रेस्ट भी करा। सोई तो नहीं थी लेकिन हाँ थोड़ा आलस लग रहा था, थोड़ा आराम करके फिर मैंने सोचा अब थोड़ी सी बातचीत आप लोगों के साथ की जाए। और अब मैं थोड़ा फ्रेश भी हो गई हूँ। फिर मैंने सोचा कि है ना ये जो शंकर भगवान वाली नहीं थी आ रही है, इसमें एकदम चमक मारती आती नहीं, ये जो शंकर भगवान वाली मैंने बनाई थी ना वो वाली मधुबनी आर्ट, तो वही सोच रही हूँ कि आज फिर इसको करती हूँ। जितना मन लगेगा उतना करूँगी। अभी तो पूरा पेंसिल वर्क बाकी है, जो पेंसिल से ही पहले डिज़ाइन बनाती हूँ, डायरेक्ट नहीं करती हूँ पेन से। तो बस अब पहली फुर्सत में सोच रही हूँ अब यही करती हूँ। तो फिर चलिए देख लेते हैं मेरा मॉर्निंग रूटीन कैसा रहा।
तो ये बज रहे हैं सुबह के पाँच और मैं उठ गई हूँ। इसके बाद मैं फ़्रेश हुई और अपनी योगा मैट लेकर के फिर मैं आ गई अपनी छत पे। तो ये पानी अभी तक सूखा ही नहीं है। खैर मैंने तो साइड में फिर अपनी मैट लगा ली और कल की तरह आज भी मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है। सबसे पहले तो वही मेरे को करना है, अपना मेडिटेशन करना है, ध्यान लगाना है थोड़ी देर। आ, मेरी मतलब शुरुआत है ना, तो मेरा तो ध्यान है ना बार बार भटक सा जा रहा था। कभी मैं आँख ही खोल लेती थी या पता नहीं क्या हो जाता था। शायद शुरुआत है इसलिए मेरे को इतना वो लग रहा है कि ध्यान हो नहीं पा रहा है उतना अच्छा। जैसे लोग कहते हैं कि तीस तीस मिनट तक हम ध्यान लगा लेते हैं, तो मेरे लिए तो पाँच मिनट भी इस तरह से बैठना एक मतलब टास्क है। खैर अपना जितना लगाना था लगा लिया। फिर इसके बाद मैंने अपनी थोड़ी जगह चेंज करी और मैं बैठ गई हूँ प्राणायाम करने। तो मैंने कुछ प्राणायाम निकाले हैं, करीब ये मैंने आज छः प्राणायाम करे हैं। तो प्राणायाम क्या है, सांसों पर नियंत्रण रखने की प्रक्रिया को ही प्राणायाम कहते हैं। तो इससे हमारे को है ना शारीरिक और मानसिक तौर पर कई फ़ायदे होते हैं। वैसे तो प्राणायाम बहुत सारे तरीके के होते हैं, लेकिन मैं यहाँ छः प्राणायाम कर रही हूँ। और ये पहला है भ्रस्तिका प्राणायाम। पैर क्रॉस करके आसन पर बैठ जाना है और तेज गति से सांस अंदर लेनी है और बाहर छोड़नी है। इसे हम पाँच मिनट तक कर सकते हैं। वैसे आज मैंने घड़ी देख के तो नहीं करा, मैंने अपने हिसाब से इसको थोड़ी देर करा और आगे का वीडियो फिर मैंने कट कर दिया है। और अब आपको दिखा रही हूँ इसके बाद होने वाला प्राणायाम, वो है कपाल भाती। इनका भी है ना एक सीक्वेंस होता है प्राणायाम को करने का कि सबसे पहले आप भ्रस्तिका ही करें, उसके बाद फिर ये दूसरा कपाल भाती करें। जैसे कपालभाति तो सभी लोगों को पता ही होता है कि इस प्राणायाम में जोर से सांस बाहर छोड़ने पर फोकस किया जाता है और सांस छोड़ने की प्रक्रिया का असर आपके है ना पेट पर दिखना चाहिए कि वो एकदम से अंदर की तरफ जाए। तो कपालभाति को भी बताया गया है कि आप इसको कम से कम पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं। तो मैंने खैर इतना देर तक तो नहीं करा, आज पहला दिन के हिसाब से मैं फिर सारे प्राणायाम थोड़ी थोड़ी देर ही करे। तो बस इसका मैंने फिर थोड़ी देर अभ्यास करा। अभी मैं थोड़ा धीरे कर रही हूँ, फिर बाद में मैंने थोड़ी सी इसकी स्पीड बढ़ा दी थी। अब तीसरा प्राणायाम मैं यहाँ कर रही हूँ, इसका नाम है बाह्य प्राणायाम। और मुझसे यहाँ एक गलती हो गई है। तो खैर ये तरीका क्या है पहले आप वो समझ लीजिए। इसमें एक लंबी श्वास भरेंगे और एक साथ पूरी सांस बाहर छोड़ देंगे। बाहर छोड़कर सांस को रोक देंगे और पेट को अंदर खींच लेंगे और ठोड़ी को गले से लगा लेंगे। और मुझसे गलती ये हो गई कि मैंने एक बड़ी सांस भर करके उसको अंदर ही रखा, जबकि इसमें है ना पूरी सांस बाहर निकाल कर छोड़ देते हैं और फिर रोकते हैं। तो खैर मेरा ये पहली बार था और फिर बाद में मुझे इसका आभास हुआ कि ये गलत हो गया है। खैर नेक्स्ट टाइम तो मैं अपना सुधार कर लूँगी। बाह्य प्राणायाम कम से कम पाँच बार किया जा सकता है। अब नेक्स्ट प्राणायाम की तरफ बढ़ते हैं, वो है अनुलोम विलोम प्राणायाम। इसमें एक नाक से सांस लेकर थोड़ी देर रोककर कम से कम उसमें पांच बार गिनती गिन सकते हैं, फिर दूसरी नाक से सांस को बाहर छोड़ देते हैं। फिर यही प्रक्रिया दूसरी नाक से की जाती है। तो ये हम पंद्रह मिनट कर सकते हैं अनुलोम विलोम प्राणायाम। इसके बाद नेक्स्ट प्राणायाम आता है भ्रामरी प्राणायाम। इस प्राणायाम में आंख कान दोनों बंद रहते हैं। अपने कानों को अंगूठे से बंद करके, अपनी उंगलियों से आंखों को बंद करके और दोनों हाथों की जो इंडेक्स फिंगर रहती है उसको सिर पे रखकर अब ओम का उच्चारण करते हुए एक गहरी सांस लेनी है और फिर छोड़नी है।
ये भ्रामरी प्राणायाम कम से कम पाँच बार किया जा सकता है। अब इसके बाद मैं कर रही हूँ उज्जयी प्राणायाम। इस प्राणायाम में गले को टाइट करते हुए सांस को अंदर भरा और फिर रोका और दाएं नाक को बंद करके बाएं से सांस छोड़ दिया। तो ये हो गया हमारा उज्जयी प्राणायाम। इसे भी पांच बार कम से कम शुरुआत में कर, करना चाहिए। तो हमारे प्राणायाम आज ये कंप्लीट हो गए हैं। मेरी अभी अच्छे से प्रैक्टिस नहीं है, मैं सोच रही हूँ कि कुछ दिन ये चार पांच जो प्राणायाम मैंने करे हैं, छः प्राणायाम करे हैं, तो इनकी है ना मैं प्रैक्टिस करूँगी ताकि ही मुझसे कोई गड़बड़ ना हो। तो चलिए इसके बाद फिर मैं नीचे आ गई और अब तक काफ़ी धूप भी हो गई थी क्योंकि मैंने बड़े आराम आराम से धीरे धीरे भी कर रही थी और सर्च भी कर रही थी कि कैसे किया जाता है। इतना सर्च करने के बाद भी खैर मुझसे एक गलती हो ही गई। अब नीचे आते ही सबसे पहले तो मैंने ये छोले उबलने रखे, ये कुछ गरम मसाले डाल के और नमक डाल के फिर मैंने ये छोले उबाले और उसके बाद मैंने पिया गुनगुना पानी। कल मैंने आपको बताया था ना कि आज मैं बनाऊंगी टिंडे छोले, तो उसी के लिए ही मैं तैयारी कर रही हूँ। और फिर इसके बाद मैंने ये पी लिया शहद और नींबू का पानी। ये सुबह की ड्रिंक्स पीने वाला रूटीन तो बिल्कुल कल की तरह ही चल रहा है, एक के बाद एक, एक के बाद एक। फिर बस नींबू पानी पिया, थोड़ा ब्रेक लिया, फिर उसके बाद ये एप्पल विनेगर का ये पानी पिया। और इधर मैंने अपने टिंडे भी निकाल लिए फ्रिज से, इनको छीलूंगी और काटूंगी, बाकी तैयारियां करूंगी। और नींबू पानी पिया था, ये छिलका उसका बचा हुआ है तो उसी को मैं लगा रही हूँ अपने फेस पे। आज ज़्यादा कुछ करने का मन नहीं है, ये लगाऊंगी। और फिर इसके बाद मैंने एक टमाटर और लगा लिया था। वैसे सुबह जल्दी उठ जाओ तो सुबह अपने लिए काफ़ी वक्त होता है, अपने पर्सनल कुछ काम करने हो तो वो सब निपटा सकते हैं। और इधर मेरी सब्जी भी बड़े आराम से बन गई है, ये देखिए कितनी सुंदर सब्जी बनी है। मुझे बताइएगा आप लोगों के यहाँ बनते हैं क्या ये टिंडे छोले? मैंने तो खैर अपने यहाँ ससुराल में आकर ही खाना शुरू करा है ये। और ये सोलह घंटे वाली फास्टिंग है ना, बड़े आराम से चल रही है। आज दूसरा दिन है और बड़े आराम से ये दिन भी मेरा पास हो गया। थोड़ी देर को लगता है कि दस बजे के बाद लगने लगता है कि क्या खाएं क्या खाएं, तो ये है कि आप पानी वानी पी लो। बारी मैं ना कोशिश कर रही हूँ कि दूध ना ही पीऊँ इंटरमिटेंट फास्टिंग के दौरान। तो ये अब बारह बज गए हैं, फास्टिंग अब मेरी खुल रही है, अब भले ही मैं पी सकती हूँ। तो कल मैंने तरबूज खाया था, फास्टिंग तोड़ते समय ऐसे कहते हैं कि है ना कोई फल वगैरह आप खाइए, तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ बनाना शेक। फिर आधे पौन घंटे के बाद फिर मैंने लंच कर लिया था।
तो अभी है ना लास्ट वीडियो पे अभी मैंने एक अपना कमेंट देखा कि हर्ष जी ने पूछा है कि मैं अपनी सिस्टर के यहाँ कितने दिन रही। तो ऐसा था, वो आया है भल्ले टिकिया वाला, <laughs> वही टन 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 बजाता है। तो मैं गई थी सैटरडे को पीटीएम थी बच्चों की, तो 21 तारीख यानी कि संडे को मैं गई थी। इक्कीस को मैं पहुंची हूँ, 22 रही, 23 रही, 24 रही और 25 यानी कि थर्सडे को फिर मैं वापस आ गई। तो इस तरह से प्रॉपर तीन दिन तो वहीं रही हूँ और एक दिन जाने का हो गया, एक दिन आने का हो गया, संडे टू थर्सडे।
कई दिन बाद ये लेके बैठी हूँ ना, अच्छा ही लग रहा है। और इस बार वाला जो ये डिज़ाइन है ना शंकर भगवान वाला, इसमें देखा जाए तो ज़्यादा काम है नहीं। देखने में तो खैर ये सुंदर है, लेकिन बस जो शिव जी के चारों तरफ ये जो डिज़ाइन गई है ना, बस कारीगरी हमको वहीं करनी है, बाकी कहीं नहीं करनी है। तो ये मेरा काफ़ी जल्दी हो गया था। बस ये देखिए तैयार भी हो गया है। शिव जी में तो बाकी पूरा ब्लैक ही आएगा और बाकी का ये डिज़ाइन बन गया है। लेकिन बस इसके आगे हम नहीं बनाएंगे क्योंकि अब बज गए हैं सवा छः।
मैं हो गई हूँ जाने के लिए तैयार इवनिंग वॉक पे। गाने सुन लूँगी इसलिए ये रख लिया है। और आज मैंने वॉच भी पहन ली है, भूली नहीं हूँ। शूज़ पहन लिए हैं तो अच्छा हम चलते हैं। कुन्नू बंद कर लेना।
मुझे लगता है मुझे है ना वॉक की आदत पड़ गई है। जैसे सुबह नहीं गई थी ना तो मन में पूरा दिन यही आता रहा कि शाम होगी तो वॉक पे जाऊंगी, <laughs> शाम होगी तो वॉक पे जाऊंगी। इसकी कोचिंग के चक्कर में ना मेरे को वॉक की अच्छी खासी आदत हो गई है। और खैर अच्छा भी लग रहा है, शाम को भी काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा था। आजकल तो मई भी मई जैसा नहीं रहा, कुछ अलग ही चल रहा है। और अच्छा है भैया ऐसे ही बना रहा है, हल्की ठंडक रहे तो जून भी ऐसे ही निकल जाए, नहीं तो आगरा की गर्मी तो सड़ा ही देती है। और कितना देखिए कितने सुंदर बादल हो रहे हैं। मैं तो यहाँ आके मैं सोचती हूँ कि नॉर्मल अपना वॉक करूँगी, लेकिन ये ना देख के मन करता है कि इनकी फ़ोटो खींच लूँ, इनको रिकॉर्ड कर लूँ। तो बस मैं थोड़े बीच बीच में रुक कर के या थोड़ा चलते हुए ना इनको शूट कर लेती थी। और अब ये देखिए सूर्यास्त का समय कितना ही मनमोहक लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत। आपको पता है यहाँ एक नदी बहती है, चलिए आपको उसकी मैं आवाज़ सुनवाती हूँ। वैसे अगर इस नाले को ना देखो ना तो ऐसा ही लगेगा कि लगता है पास में कोई नदी बह रही है। ये आवाज़ सुनने में बड़ी अच्छी लगती है, नाला देखने में भले ही अच्छा ना लगे। अगर आप ध्यान से सुनेंगे ना तो यहाँ मोर की भी आवाज़ आ रही है।
पता है हेडफोन तो मैं ले आई हूँ, लेकिन <laughs> फ़ोन में बैटरी बिल्कुल नहीं है। ये मैंने ना चेक ही नहीं करा था, ट्वेंटी से भी कम है और वो रेड में हो गई है। मैंने कहा छोड़ो, <laughs> गाने चलाऊंगी तो और यहाँ डेड हो जाएगा फ़ोन, बाई चांस घर से कोई फ़ोन आया ना तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ तो चलती हूँ। आज है ना सोच रही हूँ पूरी रोड ही कवर करूँ, जो पूरा हमारा एरिया है ना ये पूरा। फिर देखती हूँ कि इसमें है ना कितने स्टेप्स आता है, ये भी क्लियर हो जाएगा कि ये कितने स्टेप्स का रास्ता है। और मेरी क्षमता भी खैर इतनी ही है, या तो हाफ कर लूँगी या एक बार बस फुल, बस इतना ही। तो कल हाफ कर लिया था तो, लेकिन आज फुल कर लेती हूँ। ओके, फिर मिलती हूँ घर में।
बादलों की खूबसूरती ने मुझे मजबूर कर दिया इन्हें कैप्चर करने के लिए। तो लीजिए अब हम घर आ गए हैं और यहाँ पर हमारा वेट कर रहा है ये छोटा सा बेबी, और फिर इसके संग हम लोग लग गए और फिर पूरा टाइम मतलब मेरा इन्हीं सब में हो गया। तो इसलिए इस व्लॉग का मैं यहीं एंड करती हूँ। फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए tata, bye bye and thanks for watching.